नमस्कार एवरीवन, अल्फाबेट की इस सीरीज में आपका स्वागत है। आज बात करते हैं अल्फाबेट M के लिए। देखिए, पहले दो अल्फाबेट्स पे हम बात कर चुके हैं, एक अल्फाबेट है एच और एक अल्फाबेट था एन। इन दोनों के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं या इसको किसी से शेयर करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक कर लीजिएगा। इन दोनों वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में लगा रखे हैं। और इसके साथ आज हम आपको लेटर M के बारे में बहुत डिटेल से बताएंगे। देखिए, मैंने बहुत सारा उसके बारे में लिख के रखा है और आज आप लोगों को बहुत सारा बताने वाली हूं। इसलिए अगर आप M लेटर से आपका नाम शुरू होता है या कहीं आपके घर में कोई और M लेटर से होता है उसका नाम शुरू होता है, तो इस वीडियो को जरूर आप पहले तो खुद देख लीजिए और फिर शेयर भी कीजिएगा, ताकि वो भी अपने जीवन के कुछ अनुभवों को देख पाए, अपने बारे में बहुत कुछ जान पाए। देखिए, M मनी लेटर है। अगर पूरी न्यूमरोलॉजी में देखें तो M को मनी और अबंडेंस और प्रॉस्पेरिटी से रिलेट किया गया है। M लेटर है, M से मेंटर भी होता है, M से मदर भी है, M से मूवमेंट भी है, M से मेमोरी भी है, M से मैनेजर भी है। तो M लेटर, इन सब जो मैंने आज आपको M से शुरू होने वाले शब्द बोले हैं, ये सारी क्वालिटीज इनके अंदर होती हैं। अगर हम न्यूमरोलॉजिकली जैसे ए बी सी डी देखें तो M लेटर थर्टींथ नंबर पे आता है। टोटल ट्वेंटी सिक्स लेटर में बिल्कुल थर्टींथ नंबर पे आता है, यानी लाइफ में बिल्कुल बैलेंस्ड होने वाले लोग होते हैं, ऑर्गेनाइज्ड होते हैं, प्रॉपर हर चीज को सिस्टमेटिक ढंग से करने वाले होते हैं। हर चीज में आप देखेंगे तो डिसिप्लिन्ड और ऑर्गेनाइज्ड होते हैं। और अदरवाइज ये पाइथागोरियन के हिसाब से देखें तो M थर्टींथ लेटर पे है। और अगर हम वैसे शेल्डियन न्यूमरोलॉजी को फॉलो करके देखते हैं तो M को जो वैल्यू असाइन की गई है चार की है। थर्टींथ भी वन प्लस थ्री फोर बनता है और इधर से ये अगर हम शेल्डियन न्यूमरोलॉजी से देखें तो भी फोर ही बनता है। तो चार नंबर राहु का है। अगर अब अगर आपका नाम एस्ट्रोलॉजिकली नक्षत्र के अकॉर्डिंग रखा गया है तो M लेटर जिस नक्षत्र को मिला है वो नक्षत्र है मघा, जो कि केतु का नक्षत्र है। तो देखिए, राहु की भी पावर आपको मिल रही है और केतु की भी पावर आपको मिल रही है। तो out of the box thinking होगी आपकी। आप जो सोचेंगे, आप प्लानिंग में आप out of the box thinking वाले इंसान होंगे और आपके आइडियाज बहुत ही अच्छे होंगे। अब इनके बारे में और बहुत कुछ खूबसूरती से जानते हैं। ऐसे लोग बहुत हार्ड वर्किंग होते हैं, फोकस्ड होते हैं, ऑर्गेनाइज्ड होते हैं, इनको बिजनेस सेंस भी अच्छी होती है। अब देखते हैं M बना कैसे है। देखिए M लेटर कैसे बना है। दो स्ट्रेट डंडे हैं और बीच में वी बना हुआ है।
तो अगर हम देखें दो डंडे क्या दिखाते हैं, स्टेबिलिटी को दिखाते हैं। ये माइंड से भी बहुत स्टेबल होते हैं और करेक्टर से भी बहुत ज्यादा स्टेबल होते हैं और स्ट्रांग भी होते हैं माइंड से। इसका क्या मतलब होता है, कभी-कभी स्वभाव इनका अड़ियल भी हो जाता है और अपने करेक्टर को लेके तो ये बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग होते हैं। अब अगर एक बात बोलूं, बोलिए सब आप लोग मेरे साथ जो लोग वीडियो देख रहे हैं, एम एम बोलते ही हमारा मुंह बंद हो जाता है, मुंह पे ताला सा लग जाता है, यानी अपने राज को छुपा के रखने वाले लोग होते हैं, ज्यादा शेयर नहीं करते अपनी लाइफ दूसरों के साथ। कुछ ही चुनिंदा लोग होते हैं इनके क्लोज, बहुत कम लोग इनके क्लोज होते हैं जिनके साथ ये अपने मन की बात को शेयर करते हैं, तो सिक्रेटिव हो जाते हैं। और ऐसा कई बार सिक्रेटिव होने से भी इनकी लाइफ में बहुत प्रॉब्लम आ जाती है। क्यों आ जाती है इसके बारे में अभी मैं आप लोगों के साथ बात करूंगी। अब मैंने आपको बताया था एम से मदर है, तो ये लोग मदरली प्यार करने वाले, केयर करने वाले लोग होते हैं। दूसरों की प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करने में आउट ऑफ द वे जाकर भी हेल्प करने वाले होते हैं। एम से मेमोरी है, इनकी मेमोरी बहुत तेज होती है। जीवन के बहुत सारे क्षण, बहुत सारे वाक्य इनकी जिंदगी में हमेशा याद रहते हैं। मैनेजर, एम से मैनेजर है, अच्छे मैनेजर भी साबित होते हैं। कहीं में भी लाइफ में हार्ड वर्क करना पड़े कभी डरते नहीं हैं और हमेशा दूसरों की हेल्प करके अच्छे आइडियाज से किसी भी काम को प्रोडक्टिव बना देते हैं, यानी इनकी प्रोडक्टिविटी की कैपेसिटी भी बहुत ज्यादा अच्छी होती है। इनके लाइफ में बहुत फ्रीक्वेंट चेंजेस आते हैं, जल्दी जल्दी इनके लाइफ में चेंजेस आते हैं। तो इन्हें अपनी लाइफ में आए हुए इन फ्रीक्वेंट चेंजेस के कारण भी कई बार डिस्टर्बेंस होती है, जो इन्हें ध्यान रखने की जरूरत होती है। देखिए, अगर हम अदरवाइज एम को पूरा देखें तो ऐसे लोग ना स्पिरिचुअल भी होते हैं और मटेरियलिस्टिक भी होते हैं। जिंदगी में कभी-कभी इतने स्पिरिचुअल हो जाएंगे कि मटेरियलिस्टिक चीजों को बिल्कुल भूल जाएंगे और फिर एक समय आएगा कि बिल्कुल मटेरियलिस्टिक हो जाएंगे। पैसा, प्रॉफिट, प्रॉपर्टी, बस दिमाग में यही चलता रहेगा कि पैसा कैसे कमाना है, पैसे को कैसे मल्टीप्लाई करना है। तो यानी दोनों ही तरफ, जब स्पिरिचुअल होंगे तो पूरी तरह स्पिरिचुअल हो जाएंगे, जब मटेरियलिस्टिक होंगे तो पूरी तरह से मटेरियलिस्टिक हो जाएंगे। तो ऐसा इनकी लाइफ में बहुत ज्यादा होता है। करेजियस भी होते हैं और सेल्फ कॉन्फिडेंस इनका अच्छा होता है। हेल्थ को लेकर थोड़ा सा कॉन्शियस होते हैं, ज्यादा कॉन्शियस होते हैं हेल्थ को लेकर और होमली होते हैं। अपने घर की इन्हें बहुत फिक्र सताती रहती है, अपने घर को, अपने घर की केयर करने वाले, अपनों की केयर करने वाले लोग होते हैं।
ये लोग अपनी स्पीड से काम करते हैं, जो मन है वैसा ही काम करते हैं, अपनी स्पीड से चलते हैं और ये लाइफ में ना थोड़ा सिक्योरिटी को वैल्यू करते हैं। तीन चीजें जो इनकी लाइफ में बहुत वैल्यू करती हैं वो है सेफ्टी, सिक्योरिटी और स्टेटस। अपने स्टेटस को फ्लॉन्ट भी करते हैं। अगर इनके पास है ना, जैसे एम मनी लेटर है, अगर इनके पास पैसा है तो ये पैसे को दिखाने में विश्वास करते हैं। तो अब कुछ रेमेडीज मैं इनके लिए जरूर बोलूंगी। देखिए, राहु और केतु दोनों कहीं ना कहीं एम के अंदर इनकी एनर्जीज हैं, तो इन्हें सबसे पहले अगर जीवन में कुछ चाहिए ना तो ये अपने एंसेस्टर्स की ब्लेसिंग ले। एंसेस्टर की ब्लेसिंग्स लेने का क्या तरीका है कि सुबह बैठ जाइए, दो मिनट आंखें बंद कीजिए, अपने एंसेस्टर्स को याद कीजिए, उन्हें ग्रेटिट्यूड पे कीजिए कि हम आपका डीएनए हैं, आप हमारा ध्यान रखें और जो चाहिए उनसे मांगिए। और क्योंकि केतु से गवर्न हो रहे हैं, जो कि गणपति भी हैं, तो आप चाहें तो छोटी कन्याओं को खाना खिलाना शुरू कीजिए हर बुधवार को। आप देखेंगे जैसे जैसे एम लेटर वाले ये रेमेडी करते जाएंगे ना, उनकी जिंदगी में बहुत सारे चेंजेस आते जाएंगे। तो मैंने बताया एम के बारे में बहुत कुछ पॉजिटिव, डिसिप्लिन्ड होते हैं, हार्ड वर्किंग होते हैं, ऑर्गेनाइज्ड होते हैं, दूसरों की केयर करने वाले लोग होते हैं, फोकस्ड होते हैं, मेमोरी अच्छी होती है, बहुत कुछ मैंने पॉजिटिव बताया। अब थोड़ा सा इनके बारे में, नेगेटिव के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, इनके अंदर ना बहुत कोल्डनेस होती है। अगर साथ ही कोई बैठा है और ये इग्नोर करना चाहते हैं उसे ना, तो ये पूरी तरह इग्नोर कर लेते हैं बिना ये सोचे कि वो इंसान साथ बैठा है। तो ये इनकी कोल्डनेस को दिखाता है, यानी कभी-कभी रिश्तों को लेके बहुत कोल्ड हो जाते हैं, बहुत मूडी होते हैं और टेम्परामेंट के अकॉर्डिंग काम करते हैं। और दूसरा, इनकी जिंदगी में बहुत सारे इमोशनल अनरिजॉल्व्ड इश्यूज होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि सिक्रेटिव है ना, मैंने बताया ना, एम बोलते ही मुंह बंद हो जाता है, यानी जीवन के अपनी चीजों को शेयर नहीं करते। अब जब भी कोई इंसान शेयर नहीं करेगा उसके अंदर की बातों को, तो क्या होगा, वो उसके अंदर ही धीरे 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 इकट्ठे होते जाएंगे इमोशंस, फिर उन्हें स्ट्रेस होगा, फिर उनके हेल्थ इश्यूज आने शुरू हो जाएंगे। फिर क्या होगा, जब हेल्थ इश्यूज आने शुरू होंगे तो छोटी छोटी बातों का बतंगड़ भी बढ़ना लग जाएगा। तो इसलिए इन्हें रिक्वेस्ट की जाती है कि थोड़ा बहुत अपनी लाइफ में शेयर करना जरूर कीजिए। अब क्योंकि जब ये मटेरियलिस्टिक होंगे ना तो बहुत ज्यादा मैनिपुलेटिव भी हो जाते हैं, श्रूड भी हो जाते हैं। तो यह अपना क्या हो जाता है, क्योंकि स्पिरिचुअल और मटेरियलिस्टिक दोनों का कॉम्बिनेशन है, तो जब बहुत ज्यादा श्रूड और मैनिपुलेटिव हो जाएंगे ना तो इनका डाउनफॉल शुरू हो जाता है।
इसलिए इनसे रिक्वेस्ट की जाती है कि आप बैलेंस करके चलिए, आपका तो नंबर ही बैलेंस का है। देखिए थर्टींथ नंबर पे आ रहे हैं तो आपका नंबर ही बैलेंस का है, बट क्योंकि राहु की एनर्जी भी आपकी लाइफ में काम कर रही है तो out of the box thinking होना, हर चीज बड़ा बड़ा हर चीज का पसंद होना। कहते हैं ना कि राहु क्या है, धुआं भी है, जो है नहीं वो दिखता है, जो होता है वो दिखता नहीं है, और राहु अचानक भी है तो अचानक से स्पिरिचुअल हो जाएंगे, अचानक से मटेरियलिस्टिक हो जाएंगे, ये इनके साथ ऐसा होता होगा। तो देखिए लेटर M के बारे में हमने बहुत सारी बात की। अगर एक छोटे से जिस्ट में बताऊं तो मनी लेटर है, अबंडेंस का लेटर है। अगर आप अपना नाम M लेटर, लेटर से चूज करते हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन हाँ ये भी देखना है कि क्या वो न्यूमरोलॉजिकली आपके लिए राइट भी है कि नहीं। और एस्ट्रोलॉजिकली अगर आपको म अक्षर मिल जाता है तो अच्छा है, आप इससे नाम ले सकते हैं। बस वो जो थोड़ी सी चीजें नेगेटिव ट्रेट्स हैं अगर आप उनको कंट्रोल कर लें तो। ऐसी बहुत सारी वीडियोस आने वाले समय में डिफरेंट लेटर्स के लिए मैं बनाती रहूंगी और आप उसे देखकर कमेंट करते रहिएगा कि कैसी लगी वीडियो। और अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाइए ताकि M M लेटर वाले लोग थोड़े से अपने मुंह को खोलें और अपने अंदर के राजों को दूसरों से शेयर करके अपनी जिंदगी को आसान बना लें। So thank you everyone, thank you so much, thank you.